दोस्तों, अगर चैनल पर फर्स्ट बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.
Hello दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि laptop या पीसी से scan कैसे किए जाते हैं documents. तो दोस्तों, आप सभी को पता है कि हर किसी के बंदे के पास printer अलग-अलग तरीके के होते हैं। बहुत से पास HP printer होता है, बहुत से एप्सन यूज करते हैं, बहुत से HP का printer यूज करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों सब जगह अलग-अलग सेटिंगें होती है, अलग-अलग तरीके से फाइलें कार्य करती है, अलग-अलग तरीके से फाइलें सेव होती है, अलग-अलग तरीके से यहाँ पर रिसोल्यूशन देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों मैं जो यहाँ पर printer यूज कर रहा हूँ वो HP laserjet M एक हज़ार पाँच MFP वाला printer यूज कर रहा हूँ। आप सभी जानते हो एक हज़ार पाँच वाला जो HP का लेजर जेट printer है वो सभी के सभी EMITRA संचालक के पास मिल जाता है। और HP का लेजर जेट जो printer है दोस्तों, ये बहुत ही उपयोगी printer है और ये बहुत ही ज़्यादा उपयोग में आने वाला printer है दोस्तों, और इससे आप काम भी बहुत अधिक तक कर सकते हो। इस printer के अंदर खासियत बात यह है कि आप इस printer को सात दस साल तक आप इसको काफ़ी अच्छे से यूज कर सकते हो बिना प्रॉब्लम के। ये जो printer है दोस्तों HP laserjet एक हज़ार पाँच जो printer है, इसके अंदर स्पीड भी बहुत अच्छी है दोस्तों, और scan के काम में और प्रिंट निकालने के काम में भी ये काफ़ी अच्छे से कार्य करता है। तो दोस्तों इसी printer से संबंधित हम यहाँ पर कुछ कार्य करेंगे। इससे मैं आपको कि HP एक हज़ार पाँच printer से डॉक्यूमेंट्सों को कैसे scan किया जाता है, जेपी फाइलें कैसे बनाई जाती है, पीडीएफ फाइलें कैसी बनाई जाती है, इनका रोले इनका रिसोल्यूशन कैसे सेट किया जाता है, तो दोस्तों ये सब बात इस वीडियो में हम करेंगे। तो दोस्तों आप देख रहे हो यहाँ पर आपको पीसी की स्क्रीन दिखाई दे रही है, आपको डेस्कटॉप दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों आपको ये माउस पॉइंटर दिखाई दे रहा है, इस माउस पॉइंटर को यहाँ पर स्टार्ट मेनू पर लाएंगे। तो स्टार्ट मेनू पर लाकर यहाँ पर लेफ्ट की प्रेस करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिखाई दे देंगे, दिखाई दे रहे होंगे दोस्तों। देख सकते हो आप यहाँ पर कुछ ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ठीक है, अब यहाँ पर एक ऑप्शन आया है स्कैन टू, और स्कैन टू जो है दोस्तों वो HP का सॉफ्टवेयर है। HP laserjet एक हज़ार printer का ये सॉफ्टवेयर है स्कैन टू। तो आप देख सकते हो यहाँ पर आपको देखने को मिल गया स्कैन टू। ठीक है दोस्तों, दूसरा तरीका होता है कि दूसरी जगह कौन सी जगह मिलेगा ये सॉफ्टवेयर। मान लिया जाए आपके, आपके पीसी या laptop के अंदर जैसे आप स्टार्ट पे क्लिक करते हो, ठीक है, अगर आपको यहाँ पर मेन्यू के अंदर देखने को नहीं मिलता है दोस्तों, तो आप फिर प्रयोग करेंगे यहाँ पर आर प्रोग्राम्स, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऑल प्रोग्राम्स। आपको ऑल प्रोग्राम्स पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऑल प्रोग्राम्स पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे दोस्तों। यहाँ पर बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स के नेम दिखाई दे रहे हैं। आपको यहाँ पर स्क्रॉल बार को नीचे की तरफ ड्रॉप करना है। जैसे ही आप डायरेक्ट करते हो नीचे की तरफ तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एच पी। ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पर एच पी का एक फोल्डर बना हुआ है। यहाँ पर सिंपली आपको एच पी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप एच पी पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको स्कैन टू। ठीक है, अब आपको सिंपली स्कैन टू पे क्लिक करना है। जैसे ही आप स्कैन पे क्लिक जैसे ही आप स्कैन टू पे क्लिक करते हो तो देख सकते हो आपके सामने यहाँ पे विंडो ओपन हो चुकी है। इस डायलॉग बॉक्स में लिखा हुआ है टाइटल बार के अंदर HP laserjet scan. ठीक है दोस्तों, अब इसके अंदर नेक्स्ट ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा कि where should the data go. ठीक है, अगर फाइल को आप सेव करना चाहते हो, ठीक है ना, तो उससे संबंधित ये फाइल है। ठीक है, अगर आप ईमेल के अंदर सेव करना चाहते हो ईमेल, या फिर आप किसी अनदर सॉफ्टवेयर के अंदर इस फाइल को सेंड करना चाहते हो स्कैन करके, तो ये उसके लिए यूजेबल होते हैं ये ऑप्शन। उसके बाद आपको यहाँ पे एक सेटिंग ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करना। जैसे ही आप सेटिंग्स पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर देख सकते हो क्विक सेट्स के अंदर आपको यहाँ पर ओरिजिनल बाय डिफ़ॉल्ट देखने को मिल रहा है। ठीक है दोस्तों, उसके यहाँ पर हम कुछ भी नहीं करेंगे दोस्तों, ना इसको छेड़ेंगे। उसके बाद यहाँ पर दूसरा ऑप्शन होता है स्कैन का। स्कैन पे क्लिक करना। स्कैन पे जैसे ही आप क्लिक करते हो तो देख सकते हो यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं आपको। ठीक है, यहाँ पर जो रिसोलेशन दिखाई दे रहा है दोस्तों स्कैन का, वो कौन सा है, 200 DPI। रिसोलेशन कौन सा दिखाई दे रहा है अभी यहाँ पर 200 DPI। और यहाँ पर जो पेज की जो साइज है दोस्तों वो कौन सी दिखाई दे रही है, लेटर। ठीक है दोस्तों, तो जब भी, भी आप डायरेक्ट कोई भी फाइल को यहाँ पर स्कैन करोगे, कोई भी डॉक्यूमेंट्स को डायरेक्ट आप स्कैन करते हो यहाँ पर, तो वो 200 DPI पे स्कैन होएगा। उसके बाद जो पेपर साइज होती है दोस्तों उसकी, वो बाय डिफ़ॉल्ट स्कैन के अंदर कौन सी होती है, लेटर। उसके बाद आता है यहाँ पर फाइल। आप देख सकते हो फाइल, और फाइल के अंदर ये ऑप्शन दे रखा है कि जो आप फाइलों को स्कैन करते हो, ठीक है, तो आप स्कैन की हुई फाइलों को आप कौन सी जगह सेव करना चाहते हो, तो आप यहाँ पर फोल्डर्स भी ऐड कर सकते हो। जैसे यहाँ पर दिखाई दे रहा है space specify the default directory, तो यहाँ पर ब्राउजर्स पर क्लिक करेंगे। ब्राउजर्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ ड्राइवें दिखाई दे रही है आपको। इनमें से किसी भी, जैसे मुझे डेस्कटॉप पे सेव करने हैं तो मैंने डेस्कटॉप सेलेक्ट किया और यहाँ पर ओके क्लिक किया। तो जो भी मैं यहाँ पर स्कैन करूँगा डॉक्यूमेंट्स से संबंधित फाइलें, चाहे वो फोटो साइन हो या फिर कोई भी पीडीएफ फाइल हो, ठीक है, जब भी मैं सेव करूँगा तो वो फाइलें कहाँ पर सेव होएगी दोस्तों, डेस्कटॉप पर। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो जो स्कैन का जो बाय डिफ़ॉल्ट होता है, ठीक है, जो इसका फॉर्मेट होता है दोस्तों बाय डिफ़ॉल्ट, जब भी, भी आप स्कैन से कोई भी फाइल स्कैन करते हो तो जब भी, भी वो सेव होएगी दोस्तों, तो वो हमेशा किस में सेव होती है, जेपीजी फाइल में। किस में सेव होती है, हमेशा जेपीजी फाइल में, क्योंकि ये बाय डिफ़ॉल्ट पहले से ही सेट है।
स्कैन के अंदर ये ऑटोमेटिक पहले से सेट है बाय डिफ़ॉल्ट जेपीजी। तो आप जब भी, भी फाइल को डायरेक्टली आप सेव करते हो, ठीक है, तो ये हमेशा जेपीजी फॉर्मेट में सेव होएगी। अगर मान लीजिए आपको किसी भी फाइल को पीडीएफ में सेव करना तो उस समय हम यहाँ पर चेंज करेंगे, उस समय हम यहाँ पर चेंज करेंगे। उस समय हम जब फाइल, फाइल को सेव करेंगे पीडीएफ के लिए तो यहाँ पर पीडीएफ ऑप्शन को सेलेक्ट करना होता है। लेकिन दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर डिफ़ॉल्ट की, ठीक है। तो यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट जो दिखाई दे रहा है आपको, तो बाय डिफ़ॉल्ट हमेशा जेपीजी होता है, ठीक है दोस्तों। तो ये होते हैं कुछ ऑप्शन सेटिंग के, ठीक है दोस्तों। अब बात आती है यहाँ पर स्कैन की, कि सर मैं documents को कैसे स्कैन करूँ। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल तरीका होता है स्कैन करना, आप सभी जानते हो। बहुत से लोग ऐसे भी है जो नहीं जानते हैं स्कैन करना प्रिंटरों से, तो ऐसे लोगों के लिए मैंने ये वीडियो क्रिएट किया है ताकि वो लोग आसानी से यहाँ पर फाइलों को स्कैन कर सके printer से। तो दोस्तों चलते हैं हम आगे। तो दोस्तों आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर स्कैन ऑप्शन, यहाँ पर स्कैन पे सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही आप स्कैन पे क्लिक करते हो तो देख सकते हो आपके सामने एक विंडो दिखाई दे रही है सेव एस ऑप्शन से, ठीक है दोस्तों। ये रूल है, इसके अंदर क्या होता है कि HP laserjet जो एक हज़ार पाँच printer है दोस्तों, इसके अंदर आपको फाइल को पहले नेम देना होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सेव एस टाइप देना होता है कि आप किस फॉर्मेट के अंदर फाइल को सेव करना चाहते हो, पीडीएफ के अंदर या फिर जेपीजी के अंदर। देख सकते हो यहाँ पर सेव एस टाइप के अंदर कुछ फॉर्मेट दिखाई दे रहे हैं आप सभी को, जेपीजी बिटमैप फाइल, ठीक है, T I F compress file, उसके बाद टी फाइल्स दिखाई दे रहा है, उसके बाद बिट मैप फाइल्स दिखाई दे रही है, उसके बाद गिप बिट मैप फाइल दिखाई दे रही है, उसके बाद पीडीएफ फाइल दिखाई दे रही है। तो दोस्तों स्कैन करने से पहले आपको यहाँ पर फाइल का नेम देना होता है और उसका फॉर्मेट को सेलेक्ट करना होता है कि आप फाइल को किस में सेव करना चाहते हो, जेपीजी में सेव करना चाहते हो या फिर पीडीएफ के अंदर सेव करना चाहते हो या फिर बिटमैप के अंदर सेव करना चाहते हो। तो दोस्तों आप सभी को पता है जब भी, भी EMITRA संचालक कोई भी हो, ठीक है दोस्तों, यहाँ पर जब काम करते हैं हम तो यहाँ पर अपन को सबसे ज़्यादा दो चीज़ की आवश्यकता होती है, या तो जेपीजी के अंदर फाइलें स्कैन होती है या फिर पीडीएफ फाइलों के अंदर फाइलें स्कैन होती है। सबसे ज़्यादा आप सभी को पता है, सबसे ज़्यादा यूज में जो होता है दोस्तों documents के लिए जब भी फाइल स्कैन होती है तो वो हमेशा पीडीएफ फाइल यूजेबल्स होती है। और फोटो साइन और फोटो और साइन के लिए हमेशा जेपीजी फाइल के अंदर स्कैन किया जाता है, ठीक है दोस्तों। अब बहुत सी वेबसाइटें ऐसी होती है, बहुत सी ऑनलाइन पोर्टल ऐसे हैं जिनके अंदर डॉक्यूमेंट्सों को जेपीजी और फाइल के अंदर ही मांगा जाता है। ओनली फॉर जेपीजी फाइल के अंदर ही यहाँ पर डॉक्यूमेंट्सों को जो सर्टिफिकेट होते हैं हमारे, उन सर्टिफिकेटों को जेपीजी फाइल के अंदर ही अपलोड किया जाता है। बहुत सी ऐसी वेबसाइट है। तो उस समय हम documents जो है हमारे, ठीक है, जैसा टेंथ क्लास की मार्कशीट हुई या सीनियर ट्वेल्थ, ठीक है, जो भी अपन की मार्कशीट है, ठीक है दोस्तों, तो उनको अपन यहाँ पर जेपीजी फाइल के अंदर सेव करेंगे।
ठीक है दोस्तों, क्योंकि बहुत सी वेबसाइट के अंदर हम जेपीजी के अंदर अपलोड करते हैं। ठीक है, अगर मान लिया जाए किसी वेबसाइट के अंदर अगर पीडीएफ फाइलें मांगी जाती है कि नहीं मुझे तो यहाँ पे पीडीएफ फाइल ही अपलोड करनी है, यहाँ पर जो इस वेबसाइट के अंदर जो बात हो रही है दोस्तों, मान लीजिए कोई भी एनी वेबसाइट है उसके अंदर अगर documents को पीडीएफ के अंदर अपलोड करवाता है तो आपको सीधी सी बात है इस जेपीजी फॉर्मेट को हटाकर यहाँ पर documents फाइल को किस में सेव करना होएगा आपको पीडीएफ में। देख सकते हो आप यहाँ पर पीडीएफ दिखाई दे रही है। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर फाइल का नेम देंगे। यहाँ पर मैंने नेम दे दिया लकी, देख सकते हो यहाँ पर फाइल्स नेम डाल दिया मैंने लकी। उसके बाद जो मैं यहाँ पर documents को स्कैन कर रहा हूँ वो मैं जेपीजी फाइल में स्कैन कर रहा हूँ। किसमें स्कैन कर रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पर जेपीजी फाइल में आप देख सकते हो। और यहाँ पर सिंपली सेव ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर सेव पे क्लिक करना। जैसे ही आप सेव पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर एक ऑप्शन आया है स्कैन टू प्रीव्यू। क्या आप यहाँ पर स्कैन का प्रीव्यू देखना चाहते हो? अगर प्रीव्यू देखना है तो इसको पूरा कंप्लीट होने देना, अगर नहीं देखना तो कैंसिल पे क्लिक करना। जैसे ही आप प्रीव्यू को कैंसिल करते हो दोस्तों तो आप देख सकते हो यहाँ पर एक ब्लैंक फाइल दिखाई देगी। अब उसके बाद आपको सिंपल यहाँ पे स्कैन ऑप्शन दिखाई दे रहा है, स्कैन पे क्लिक करना है क्योंकि मैंने प्रीव्यू को कैंसिल कर दिया था। ठीक है दोस्तों, अब एक बात मैं समझा देता हूँ कि प्रीव्यू का मतलब क्या होता है। तो दोस्तों प्रीव्यू का मतलब होता है कि जो आपने documents printer के अंदर लगाया है, ठीक है, जो भी फाइल आपने printer के स्कैन के अंदर लगाया है वो फाइल स्कैन होने पर कैसे दिखाई देगी। तो प्रीव्यू चेक करने के लिए हम प्रीव्यू ऑप्शन का प्रयोग करेंगे। जैसे देख सकते हो यहाँ पर मैंने एक documents को स्कैन के अंदर रखा दोस्तों, ठीक है, स्कैन के अंदर रखने के बाद यहाँ पर आपको स्कैन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर फाइल का नेम देना है, जैसे मैंने दिया यहाँ पर लकी, ठीक है, यहाँ पर फाइल फॉर्मेट सेट करेंगे, फॉर्मेट मैंने यहाँ पे जेपीजी दिया। अब देख सकते हो जैसे ही मैं सेव पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे प्रीव्यू की स्क्रीन दिखाई देगी। आप देख सकते हो यहाँ पे स्कैनिंग टू प्रीव्यू की स्क्रीन दिखाई दे रही है। ठीक है दोस्तों, तो इसका मतलब होता है कि ये स्कैन होने के बाद कैसे दिखाई देगा ये documents, तो उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। ठीक है दोस्तों, अब इसके अंदर क्या होती है, अभी यहाँ पर फाइलें सेव नहीं हुई है। कहीं आप सोच लो कि यार मेरी, मैंने तो स्कैन कर लिया और मेरी फाइल यहाँ पर सेव हो गई है। दोस्तों अभी फाइल सेव नहीं हुई है, अभी ओनली फॉर यहाँ पर प्रीव्यू आया है। ये प्रीव्यू आया है, प्रीव्यू का मतलब होता है कि इस, इसने आपको बताया है कि ये स्कैन के अंदर ऐसे दिखाई देगा। अगर आप यहाँ पर इसको क्रॉप करना चाहते हो या फिर आर्डर तिरछा करना चाहते हो तो यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं आप सभी को, यहाँ से आप प्रयोग करना। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया तो आप देख सकते हो, ठीक है, यहाँ से देख सकते हो यहाँ पे ये चेंज हो रहा है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप इनका प्रयोग कर सकते हो इन ऑप्शनों का।
ठीक है दोस्तों, अब इसी के अंदर बात आती है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है दोस्तों, ये जूम ऑप्शन होता है। आपको जैसा फ़ोटो को जूम करना है तो यहाँ से आप फ़ोटो को जूम कर सकते हो। जो आपने डॉक्यूमेंट्स स्कैन किया है उसको आप यहाँ पर जूम भी कर सकते हो। अगर आपको यहाँ पर साइज को घटाना है, ठीक है ना, तो यहाँ पर इस माइनस वाले लेंस पर क्लिक करना है, यहाँ पर साइज आपकी घट जाएगी। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है दोस्तों। यहाँ पर इस स्कैन फाइल से संबंधित डाटा बताया गया है कि इसकी जो फाइल साइज है दोस्तों वो छः पॉइंट चालीस एम बी है और इसका जो रिसोल्यूशन है स्कैन का वो दो सौ डी पी आई है और स्केल जो है दोस्तों वो सौ स्केल है इसकी। तो इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, अब इसी के अंदर बात आती है रिसोल्यूशन की। आप सभी जानते हो रिसोल्यूशन क्या होता है, तो आपको पता है जब हम वेबसाइटों के अंदर कार्य करते हैं, ठीक है, अपन जैसे मान ली जाए हम जैसे एक ऑनलाइन फॉर्म फिल कर रहे, ठीक है ना, तो ऑनलाइन फिल फॉर्म फिल कर दे तो उसके अंदर बोला जाता है कि फ़ोटो को 200 डीपीआई पे स्कैन कीजिए, ठीक है, सिग्नेचर को 300 डीपीआई पे स्कैन कीजिए, ठीक है, और सर्टिफिकेट को 500 डीपीआई पे स्कैन कीजिए या फिर 200 डीपीआई पे स्कैन कीजिए। तो सर जो ये 200 डीपीआई, 300 डीपीआई, 500 डीपीआई जो होती है इसको रिसोल्यूशन के अंदर जाना जाता है। मतलब जो इसका 200 डीपीआई का मतलब जो डीपीआई ऑप्शन होता है, डीपीआई की फुल फॉर्म होती है दोस्तों डॉट पर इंच। डीपीआई की फुल फॉर्म क्या होती है, डॉट पर इंच। तो डीपीआई जो ऑप्शन होता है दोस्तों वो किसके अंदर पाया जाता है, रिसोल्यूशन के अंदर। तो रिसोल्यूशन के अंदर कौन सा ऑप्शन होता है, डीपीआई का। तो दोस्तों रिसोल्यूशन सेट करने के लिए आपको यहाँ पर सिंपली आपको रिसोल्यूशन वाले ऑप्शन पे जाना है और रिसोल्यूशन के ऑप्शन पे जाने के बाद आपको यहाँ पर डीपीआई को सेट करना है। जैसे ही आप डीपीआई को सेट करते हो तो वहाँ पर आपको बहुत सारी डीपीआई देखने को मिलती है दोस्तों। जैसे मान ली जाए आपने करा होगा, जैसे मान ली जाए आपने कभी स्कैन किए होंगे डॉक्यूमेंट तो आपको पता होएगा कि 300 डीपीआई क्या होती है, ठीक है, 500 डीपीआई क्या होती है, ये सब आपको पता होएगा। आप इनके बारे में अच्छे से जानते भी हो दोस्तों डीपीआई के बारे में, लेकिन मैंने फिर भी यहाँ पर इस वीडियो को मैंने बनाया ताकि जो बंदे यहाँ पर नहीं जानते हैं, ठीक है, स्कैन के बारे में, डीपीआई के बारे में, उन लोगों को इसके बारे में पता चल सके कि ये कैसे कार्य करता है। तो दोस्तों ऐसे बंदे जो स्कैन के बारे में नहीं जानते हैं वो अच्छे से इस वीडियो को समझे, क्योंकि इस वीडियो से आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा और, और आप काफ़ी अच्छे से इसको क्लियर भी कर लेंगे, क्योंकि मैं यहाँ पर काफ़ी अच्छे से बता रहा हूँ, काफ़ी आराम से मैं स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर बता रहा हूँ, एक एक ऑप्शन को मैं यहाँ पर समझा रहा हूँ दोस्तों, इसलिए आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आएगा दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पर आपको एक एक ऑप्शन के बारे में मैं क्लियर जानकारी दूंगा। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है आप सभी को, रिसोलेशन दिखाई दे रहा है आप सभी को, रिसोलेशन। तो इस रिसोलेशन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप रिसोलेशन पे क्लिक करते हो तो देख सकते हो आप इसके अंदर आपको एक ऑप्शन मिला है डीपीआई का। जैसे मैंने अभी आपको जस्ट बताया था कि रिसोलेशन जो होता है वो हमेशा डीपीआई के अंदर होता है। रिसोलेशन जो होता है रिसोलेशन के अंदर ही डीपीआई ऑप्शन पाया जाता है। तो दोस्तों इसकी जो बाय डिफ़ॉल्ट बाय डिफ़ॉल्ट जो डीपीआई होती है दोस्तों वो कितनी होती है, 200। ठीक है, HP laser jet, HP laser jet 1005 के अंदर जो रिसोलेशन होता है, ठीक है, बाय डिफ-, बाय डिफ़ॉल्ट वो कितना होता है, 200। ठीक है, तो इसकी जो बाय डिफ़ॉल्ट डीपीआई होती है दोस्तों रिसोलेशन के अंदर वो कितनी होती है, 200। ठीक है दोस्तों, और सबसे ज़्यादा यूजेबल भी 200 होता है, आप सभी जानते हो। फोटो साइन जो होते हैं वो ज़्यादातर 200 डीपीआई पे स्कैन किए जाते हैं। बहुत से डॉक्यूमेंट्स भी हम 200 डीपीआई पे स्कैन करते हैं। अगर मान लिया जाए आपको अच्छी क्वालिटी चाहिए, ठीक है, आपको documents को क्या करना है, अच्छी क्वालिटी के अंदर सेव करना है, हाई प्रोफाइल के अंदर सेव करना है, तो आप यहाँ पर रिसोलेशन को बढ़ा सकते हो। आप जितना हाई, जैसे मान लिया जाए मैंने अभी यहाँ पर 1200 डीपीआई सेट किया, ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर documents के अंदर क्लियरिटी भी उतनी आएगी। जब मैं documents scan करूँगा तो उसके अंदर बहुत ज़्यादा वो इस डॉक्यूमेंट्स साफ दिखाई देगा और काफ़ी क्लियर दिखाई देगा 1200 डीपीआई के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो डीपीआई जो होती है ना वो क्वालिटी शो करती है इमेज की, ठीक है, कि आपका डॉक्यूमेंट्स जो है वो कैसे दिखाई देगा, ठीक है, कैसी उसकी क्वालिटी दिखाई देगी, डीपीआई ये निर्धारित करती है। अगर आप हाई डीपीआई सेट करते हो, जैसा मान लीजिए मैंने यहाँ पर सेट किया 19200 डीपीआई, तो यहाँ पर जो documents scan होएगा दोस्तों वो बहुत ही शानदार डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे स्कैन होएगा। उसके अंदर छोटी-छोटी जो लाइनें होती है वो भी काफ़ी क्लियर दिखाई देगी यहाँ पर। ठीक है, जो छोटी-छोटी लाइनें होती है documents के अंदर वो भी काफ़ी क्लियर देखने को मिलेगी अगर आप 19200 डीपीआई यूज करते हो। लेकिन आप देख सकते हो जैसे ही आप इनका प्रयोग करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हो जो आपकी ये फाइल साइज है दोस्तों वो एक सौ दो पॉइंट चौंतीस जी बी की हो चुकी है। ठीक है दोस्तों, अब आप सभी को पता है जब हम वेबसाइटों के अंदर कार्य करते हैं, जब हम फॉर्म के अंदर documents अपलोड करते हैं तो वहाँ पर डॉक्यूमेंट्सों को या तो सौ, सौ के बी के अंदर अपलोड करना होता है, या फिर दो सौ के बी के अंदर अपलोड करना होता है, या फिर तीन सौ के बी के अंदर अपलोड करना होता है, या फिर पाँच सौ के बी के अंदर अपलोड करना होता है। और फोटो जो सिग्नेचर होते हैं दोस्तों वो 10 से 20 के बी के मध्य अपलोड होते हैं, या फिर 20 से 50 के बी के मध्य अपलोड होते हैं, या फिर 30 से सौ के बी के मध्य अपलोड होते हैं। आप सभी को पता है। लेकिन फ़ोटो हस्ताक्षर जो होते हैं सबसे ज़्यादा जो यूज में आता है दोस्तों वो 20 से और 50 के बी के मध्य यूज होते हैं। 20 से और 50 के बी के जो फ़ोटो हस्ताक्षरों को स्कैन किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम सिंपली बाय डिफ़ॉल्ट जो है यहाँ पर साइज वो कौन सी सेट करेंगे, 200।
ठीक है, 200 DPI कर लिया। अब उसके बाद बात आती है दोस्तों यहाँ पर लाइटन एंड डार्कन। ठीक है, अब लाइटन एंड डार्कन के बारे में आप जानते ही हो, यहाँ पर ये ब्राइटनेस होती है। ठीक है, जो documents आप स्कैन करोगे उसके अंदर आपको ब्राइटनेस बढ़ानी है तो आप यहाँ पर ये ब्राइटनेस को बढ़ा सकते हो, इसको कम करनी है तो आप कम भी कर सकते हो। इसी तरीके से अगर आपको डार्क करना है तो यहाँ से डार्क कर सकते हो, इसको लाइट करना तो आप इसको बढ़ा भी सकते हो कॉन्ट्रास्ट को। ठीक है दोस्तों, इसी तरीके से बात आती है यहाँ पर रीसाइज की। अब रीसाइज कैसे कार्य करता है, तो रीसाइज का मतलब होता है पेपर को सेट करना कि उसकी चौड़ाई कितनी है, उसकी लंबाई कितनी है, ठीक है ना, टॉप से कितना, बॉटम से कितना, तो ये साइज को सेट करता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आती है आपकी स्केल। स्केल का मतलब होता है जूम साइज। आप जो documents scan करोगे उसकी जूम साइज कितनी होनी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर ये स्केल होती है। अब स्केल दिखाई दे रही है आपको, यहाँ पर लास्ट जो स्केल है दोस्तों वो कितनी है, 600। ठीक है, 100 से स्टार्ट हुई है। बाई डिफॉल्ट जो इसके अंदर स्केल है दोस्तों वो 100 है, और अधिकतम जो बाई अधिकतम जो स्केल है इस दोस्तों इसके अंदर वो 600 है। तो आप जब इस फाइल को स्कैन करोगे तो आप यहाँ पर सिंपली 100 स्केल के अंदर स्कैन करोगे। तो दोस्तों यहाँ पर 50 से लेकर और 600 तक इसका स्केल है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा यूज में होता है 100 स्केल। ठीक है, अब ये कैसा कार्य करता है इसके आपने देखा होगा बहुत सी पीडीएफ फाइलें होती है, तो वो पीडीएफ फाइलें जो होती है ना वो छोटी साइज में दिखाई देती है, मतलब छोटे-छोटे टेक्स्टों के अंदर दिखाई देती है जब हम स्कैन करते हैं। ठीक है दोस्तों, अब आपको क्या चाहिए कि नहीं यार इनका जो फॉन्ट दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है, पीडीएफ फाइल का जो फॉन्ट दिखाई दे रहा है वो पीडीएफ फाइल के टेक्स्ट क्या हो जाए, थोड़े से बड़े हो जाए, तो उस समय टेक्स्टों को बड़ा करने के लिए आप यहाँ पर स्केल भी सेट कर सकते हो, स्केल थोड़ी सी बढ़ा सकते हो डेढ़ सौ का। ठीक है, मैंने यहाँ पर सेट किया डेढ़ सौ, एक सौ पचास परसेंट। ठीक है दोस्तों, और ये पेपर साइज होती है आप सभी को पता है आठ पॉइंट पचास इंटू ग्यारह पॉइंट उनहत्तर ये लेटर की होती है। ठीक है दोस्तों, इसी के अंदर यहाँ पर और भी ऑप्शन है जैसे सरपन हुआ, लेकिन ये हमारे यूजेबल नहीं होते हैं दोस्तों, आप सभी जानते हैं। उसके बाद कलर एडजस्टमेंट हुआ, ये भी इतना यूजेबल्स नहीं होते, अगर करना चाहो आप कर सकते हो। इसी तरीके से ब्राइटनेस होते हैं जो यूजेबल नहीं होते। सबसे ज़्यादा यूजेबल जो ऑप्शन होता है दोस्तों वो एक रिसाइज होता है। रिसाइज के बाद यहाँ पर रिसोलेशन होता है, और रिसोलेशन सबसे ज़्यादा यूजेबल होता है स्कैन के अंदर। तो यहाँ पर मैंने सेट कर ली, सारी चीज़ मेरी सेट है दोस्तों यहाँ पर। ठीक है, अब यहाँ पर सिंपली मैं इसको क्या करूँगा, स्कैन करूँगा। तो मैं जैसे ही स्कैन करता हूँ तो देख सकते हो आपके सामने एक स्कैन आ चुकी है, scan to HP laserjet scan. तो देख सकते हो यहाँ पर ये फाइल अब स्कैन हो रही है 200 DPI के अंदर। और जो इसका मैंने स्केल सेट किया है दोस्तों वो 150% सेट किया है। और ये फाइल जो स्कैन होएगी दोस्तों वो बाय डिफॉल्ट किसमें दिखाई देगी, लेटर के अंदर। Would you like to scan another page, क्या आप एक से अधिक पेजों को स्कैन करना चाहते हो? फाइल मैंने अभी यहाँ पर स्कैन करी है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या और भी अधिक फाइलें स्कैन करनी है? अगर फाइलें स्कैन करनी है दोस्तों तो आप यहाँ पर येस का प्रयोग करेंगे, ठीक है। अगर आपको फाइल स्कैन नहीं करनी है, मेरी फाइल कंप्लीट हो चुकी है, मुझे सिर्फ एक ही document scan करना था इसलिए मेरी फाइल कंप्लीट है। अब मैं इस सॉफ्टवेयर को बंद करना चाहता हूँ तो आपको सिंपल यहाँ पर नो पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नो पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो आपने जो फाइल स्कैन की थी दोस्तों, ठीक है, वो फाइल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। आप देख सकते हो इसको ओपन करके, जैसे ही आप इसको ओपन करते हो तो देख सकते हो आपके सामने ये फाइल दिखाई दे रही है जो मैंने अभी यहाँ पर हाल ही में स्कैन की थी। देख सकते हो इसके अंदर क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और इसकी जो जूम साइज है वो भी थोड़ी बड़ी हो चुकी है। यहाँ पर मैंने डेढ़ सौ स्केल, एक सौ पचास स्केल पे इसको जूम किया था, इसलिए यहाँ पर थोड़ी सी साइज इसकी बड़ी भी हो चुकी है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर दो सौ डी पी आई पे मैंने इसको स्कैन किया है, ठीक है दोस्तों। अब देख सकते हैं इसकी जो साइज बनी है दोस्तों वो कितनी है, ठीक है। अब अगर आपको क्या करना है, साइज को चेक करना है दोस्तों, इसकी साइज चेक करने के लिए आप देख सकते हो यहाँ पर, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 300 के बी, ठीक है। जो ये फाइल की साइज है दोस्तों वो कितनी है, 300 के बी, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से इन फाइलों को क्या किया जाता है, स्कैन किया जाता है। इसी तरीके से एक और बार बताता हूँ दोस्तों, मैं यहाँ पर स्कैन पे क्लिक करना, स्कैन पे क्लिक किया, उसके बाद यहाँ पर फाइल्स का नेम दिया मैंने लक्की, ठीक है, फाइल नेम लक्की दिया। उसके बाद यहाँ पे जेपीजी पे क्लिक किया, सेव पे क्लिक करना। जैसे ही आप सेव पे क्लिक करते हो प्रीव्यू देखने को मिलेगा। इसको यहाँ पर कैंसिल किया, कैंसिल करने के बाद यहाँ पर रिसोलेशन में जाएंगे, यहाँ पर 200 डी पी आई सेट करेंगे। उसके बाद रिसाइज ऑप्शन में आएंगे, रिसाइज के अंदर यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट स्केल शो करेंगे और शो करने के बाद यहाँ पर स्कैन करेंगे, ठीक है। जैसे ही आप स्कैन करते हो तो देखते हैं हम अब सौ डी सौ स्केल के अंदर और 200 डी पी आई के अंदर इसकी साइज कितनी सेट होती है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर मैंने रिसोलेशन 200 डी पी आई सेट किया है और यहाँ पर जो स्केल है, ठीक है, वो स्केल को मैंने यहाँ पर 100 सेट किया है। तो चेक करते हैं दोस्तों यहाँ पर कि इसकी साइज कितनी बनी है लक्की की। तो देख सकते हो लक्की वाला जो डॉक्यूमेंट्स दिखाई दे रहा है दोस्तों, और लक्की वाले डॉक्यूमेंट्स की जो साइज है दोस्तों वो कितनी है, एक सौ छप्पन। लक्की वाले डॉक्यूमेंट्स की यहाँ पर कितनी साइज बनी है दोस्तों इस डॉक्यूमेंट्स की, एक सौ छप्पन के बी। लेकिन जब मैंने यहाँ पर 150 स्केल और 200 डी पी आई पे स्कैन किया था तो देख सकते हो इसकी साइज कितनी थी दोस्तों, तीन सौ तैंतीस के बी। लेकिन मैंने यहाँ पर 100 स्केल पे स्कैन किया था, जैसे ही मैंने इसको 100 स्केल पे स्कैन किया है और 200 डी पी आई के अंदर मैंने इसको स्कैन किया था तो देख सकते हो अब इसकी साइज कितनी बनी है, एक सौ छप्पन।
के बी। तो दोस्तों इस तरीके से फाइलों को सेव किया जाता है जेपीजी के अंदर। इसी तरीके से होता है, मान लिया जाए आपको एक से अधिक फाइल है, ठीक है, documents की फाइल है, जैसे टेंथ की मार्कशीट है, सीनियर की मार्कशीट, फाइनल की मार्कशीट, एम ए जो भी मार्कशीट है, ठीक है, इन मार्कशीटों को अलग अलग मार्कशीट है, लेकिन इन मार्कशीट को मुझे ओनली वन एक पीडीएफ फाइल बनानी है। मुझे क्या करना है, अटैच फाइल बनाकर मुझे सिर्फ एक फाइल सेट करनी है। तो उसके लिए आप प्रयोग करेंगे दोस्तों दोबारा से वही तरीका, यहाँ पर स्कैन का सॉफ्टवेयर ओपन करेंगे। स्कैन के सॉफ्टवेयर ओपन करने के बाद यहाँ पर स्कैन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर फाइल का नेम देंगे, यहाँ पर मैंने फाइल्स दिया, यहाँ पर फॉर्मेट दिखाई दे रहा है आप सभी को, सेव एज टाइप, इस फॉर्मेट के अंदर जाएंगे आप पीडीएफ। मैं यहाँ पर पीडीएफ क्यों सेलेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे अब documents के अंदर पीडीएफ की ज़रूरत पड़ी है। अब मुझे documents के अंदर जो वेबसाइट है उनके अंदर जब मैं फॉर्म अप्लाई कर रहा हूँ दोस्तों, तो मुझे वहाँ पर पीडीएफ फाइल की ज़रूरत पड़ी है। वहाँ पर जो मार्कशीट है, ठीक है, जो सर्टिफिकेट है, उन सर्टिफिकेट को पीडीएफ फाइल के अंदर अपलोड करवा रहा है। तो दोस्तों उन पीडीएफ फाइलों को अपलोड करने के लिए, ठीक है, तो सीधी सी बात है आपको स्कैन करना पड़ेगा पीडीएफ के अंदर। तो दोस्तों चलते हैं हम पीडीएफ फाइल स्कैन करने। तो मैंने फाइल नेम दिया फाइल, उसके बाद यहाँ पर फॉर्मेट सेट करेंगे पीडीएफ, क्योंकि वहाँ पर पीडीएफ फाइल मांग रहा है, इसलिए मैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट्सों को पीडीएफ में सेट करूँगा। तो उसके बाद यहाँ पर सेव करेंगे, सेव करते प्रीव्यू देखने को मिलेगा। उसके बाद मैंने इसको कैंसिल किया, यहाँ पर रिसोलेशन आएंगे, रिसोलेशन के अंदर यहाँ पर डीपीआई दिखाई दे रही है दोस्तों, आप इस डीपीआई को सेट भी कर सकते हो। मैंने यहाँ पर 150 डीपीआई सेट किया। 150 डीपीआई सेट करने के बाद यहाँ पे स्कैन करेंगे। यहाँ पर दोस्तों याद रखना, मैंने 150 डीपीआई क्यों लिया, आपने 100 डीपीआई क्यों नहीं लिया, 200 डीपीआई क्यों नहीं लिया, क्योंकि आपको निर्धारित करना है, क्योंकि जो वेबसाइट होती है, जो ऑनलाइन फॉर्म फिल किए जाते हैं, उनके अंदर दोस्तों साइज अलग अलग होती है। किसी के किसी फाइल के अंदर 50 के बी की फाइलें मांगी जाती है, किसी वेबसाइट के अंदर 200 के बी के अंदर फाइल अपलोड करनी होती है, किसी वेबसाइट के अंदर 300 के बी के अंदर फाइल अपलोड करनी होती है। तो हर वेबसाइट के अंदर अलग-अलग तरीके से फाइलें अपलोड की जाती है। इसलिए मैं मैंने यहाँ पर डेढ़ सौ डी पी आई लिया, क्योंकि मुझे यहाँ पर जो पीडीएफ फाइल है वो कम एम बी की बनानी है, कम के बी की मुझे यहाँ पर फाइल बनानी है, इसलिए मैंने यहाँ पर डेढ़ सौ डी पी आई लिया है। उसके बाद यहाँ पर मैं स्कैन करूँगा। जैसे ही आप स्कैन करते हो तो देख सकते हो आपके सामने ये दोबारा से स्कैन हो रहा है दोस्तों। स्कैन होते ही आपको सामने एक स्क्रीन पर मैसेज दिखाई देगा, जैसे आप देख सकते हो, would you like to scan another page. ठीक है, अब मेरे पास यहाँ पर और भी पेज है, ठीक है, और भी फाइलें हैं, लेकिन उन फाइलों को मुझे इसी फाइल के अंदर ऐड करना है। मैं यहाँ पर अलग-अलग पीडीएफ ऐड नहीं कर रहा हूँ, मुझे एक ही फाइल के अंदर पीडीएफ बनाकर डालनी है।
ठीक है दोस्तों, क्योंकि इसके अंदर टेंथ ट्वेल्थ और फाइनल की मार्कशीट को एक ही पीडीएफ के अंदर मांग रहा है, इसलिए यहाँ पर मुझे अटैच करके एक पीडीएफ फाइल बनानी है। तो उसके लिए सीधी सी बात है, आप यहाँ पर येस पे क्लिक करोगे। जैसे ही आप येस पे क्लिक करते हो तो दोबारा से ये स्कैन होएगा। स्कैन होने के बाद दोबारा से वही तरीका देगा, दोबारा से आपकी स्क्रीन पर एक मैसेज देखने को मिलेगा। ठीक है दोस्तों, देख सकते हो अभी आप, ठीक है, मैंने प्रीव्यू को कैंसिल नहीं किया था दोस्तों, इसलिए वो दोबारा से हो गया। तो यहाँ पर मैं जैसे ही स्कैन करता हूँ तो देख सकते हो दोबारा से आपको मैसेज मिलेगा स्क्रीन पर, देख सकते हो दोबारा से। ठीक है, फिर दोबारा से मैंने स्कैन किया। ठीक है, उसके बाद स्कैन करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर जो तीन फाइल स्कैन कर रही है दोस्तों मैंने, वो तीनों फाइल एक ही पीडीएफ फाइल के अंदर सेट हो जाएगी। देख सकते हो आप यहाँ पर मैंने नौ पे क्लिक किया। ठीक है, दिखाई दे रही है दोस्तों फाइल ऑप्शन। ठीक है, फाइल वाली फाइल दिखाई दे रही है आप दोस्तों को। ठीक है, अब यहाँ पर देख सकते हो जो ये फाइल दिखाई दे रही है, इस फाइल की साइज कितनी बनी है दोस्तों, 305 केबी। कितनी बनी है इसकी, 305 केबी बनी है ये अटैच फाइल, जो कि पीडीएफ फाइल है। अब जैसे ही मैं इसको ओपन करता हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पर ओपन करके बता देता हूँ इस अटैच फाइल को कि कैसे अटैच फाइल बनाई जाती है। तो देख सकते हो आप, मैंने वहाँ पर स्कैन किया था, ठीक है ना। तो देख सकते हो पहला पेज, पहले पेज के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर सेकंड पेज देखने को मिलेगा। ठीक है, और सेकंड पेज के बाद आपको यहाँ पर थर्ड पेज भी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इसको बोला जाता है अटैच फाइल। ठीक है, एक से अधिक फाइलों को एक फाइल करना क्या कहलाता है, अटैचमेंट। ठीक है, एक से अधिक फाइल है आपकी, ठीक है, और एक से अधिक फाइलों को आपने क्या कर दिया, मर्ज करके एक फाइल बना दी। ठीक है, अटैचमेंट भी बोल सकते हो या मर्ज भी कर सकते हो, क्योंकि मर्ज जो ऑप्शन होता है, मर्ज का प्रयोग किया जाता है अलग अलग फाइलों को एक करना, वो भी क्या कहलाता है आपका, मर्ज कहलाता है। तो देख सकते हो यहाँ पर ये तीन डॉक्यूमेंट्स फाइल है। ठीक है दोस्तों, आपके सामने मैंने आपको स्कैन करके बताया था, ठीक है ना। तो इस तरीके से एक से अधिक फाइलों को एक ही फाइल के अंदर इस तरीके से अटैच किया जाता है और एक फाइल बनाई जाती है। एक से अधिक डॉक्यूमेंट्सों की आप एक ही फाइल बनाकर रख सकते हो। तो दोस्तों ये था तरीका स्कैन करने का। तो आशा करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये जानकारी मेरी अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। और दोस्तों आल नोट आल नोटिफिकेशन को ऑन कर दे, आप लोगों को मेरी आने वाली वीडियो की अपडेट मिल जाएगी अगर आप नोटिफिकेशन ऑन करते हो। क्योंकि बोलना चाहता हूँ कि हम लाइफ के अंदर जितनी जानकारी हासिल करेंगे उतनी जानकारी हमारे लिए कम होती है। अगर आप जैसे ऑनलाइन व्यवसाय करते हो, ठीक है, ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हो, तो दोस्तों इन चीज़ों के बारे में अच्छे से आपको नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपके पास अच्छे से नॉलेज है तो आप वर्किंग भी अच्छे से कर पाएंगे। नहीं तो बहुत से लोग होते हैं जो छोटे-छोटे ऑप्शन भी है ना पब्लिक से पूछते हैं, अरे भाई मुझे ये बता दो, अरे भाई मुझे ये बता दो, यार ये सेट नहीं हो रहा, यार ये रिसोल्यूशन सेट नहीं हो रहा। तो दोस्तों ये छोटी-मोटी जो चीज़ें होती है ना, इनको कंप्लीट करना ज़रूरी होता है लाइफ के अंदर। तो इसलिए दोस्तों छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में सीखते रहा करो, ठीक है ना, जिससे आपके अंदर भी जानकारी हासिल हो और आपको इन चीज़ों के बारे में पता चले और आप अच्छे से कार्य कर पाओ। Thanks for watching.